हलो स्टूडेंट्स वेल्कम टू हिंदी क्लास आइम रुपाली राजपूत और इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कक्षा एट्थ की बुक का चैप्टर टोपी त्यारे बच्चों आज का सूविचार जिन्दगी इतनी मुश्किल इसलिए है क्योंकि लोग असानी से मिली चीज की कीमत नहीं जानते आज की हमारी कहानी टोपी और लेखक संज इस कहानी के जरिये लेखक दो बातें कहना चाहते हैं पहला यह की कैसे शक्तिशाली लोग अपनी शक्ति का अनुचित प्रयोग कर अपना काम करवाते हैं दूसरी बात यह है की अगर किसी काम को करने के लिए मन में दिर इच्छा शक्ति हो तो कोई भी लक्ष असंभव नहीं होता अगर हमने अपने मन में किसी काम को करने के लिए ठान ली है तो चाहे रास्ते में जितनी बंजी मुश्किलें आएं हम अपना लक्ष पाकर ही रहेंगे इस कहानी के लेकक संजे जी ने जहां पर टोपी को शक्ति और इज़त का प्रतीक बनाया है मैं फिर से रपीट करती हूँ कि लेकक ने टोपी को किसका प्रतीक बनाया है शक्ति और इज़त का सबसे पहले हम पढ़ेंगे पाठ का सार इसका पाठ में नर चिरिया और माधा चिरिया की कहानी बताई गई है एक गबरिया गोरेया और एक गबरा नर गोरेया थे दोनों एक दूसरे को बहुत चाहते थे एक दिन दोनों में मनुश्य के द्वारा कपड़े पहनने पर बहस छिड़ गई गबरिया को कपड़ों को सुन्दर्ता और मोसम की मार से बचने का साधन मानती थी जबकि गबरा इसका विरोध करता था उसके अनुसार कपड़े से सुघर काया दिखाई नहीं देती और मोसम की मार को जेलने की ताकत भी चली जाती है गबरिया को आदमी के सिर की टोपी भागई उसने टोपी पाने की जिद ठान ली अगले दिन गबरिया को रुई का फाहा मिला और वह बहुत खुश हो उठी फाहा क्या होता है टुकड़ा रुई का टुकड़ा यह उसे टोपी का जुगार परतीत हुआ उसने सोचा कि इससे वह टोपी बनवाएगी वह रुई का फाहा लेकर एक धुनाई के पास चली गई और रुई के फाहे को धुनने की प्रात्ना करने लगी धुनिया ने कहा कि उसे राजा के लिए रजाई बनानी है मैं मुफ्त में रुई नहीं धुनता इस पर गबरिया ने कहा कि तुम रुई का आधा हिस्सा ले लेना यह परस्ताव सुनकर धुनिया तुरन त्यार हो गया क्योंकि धुनिया को रुई का आधा हिस्सा मिल रहा था फिर गबरा गबरिया एक कोरी के पास धुनिया रुई से सूथ कतवाने के लिए गए रुई से सूथ काता जाता है जिससे कपड़ा बनाया जाता है उसने भी राजा की अचकन के लिए सूत कातने की बात कही, गवरिया ने उसे भी उसे आधा सूत अपने पास रख लेने के लिए प्रस्ताब दिया, भैबी मान गया, उसने काफी महीन और लच्छेदार सूत कात दिया, इसी शर्त पर उन्होंने बुनकर से कपड़ा भी बुन लिया, उसने भी आधा कपड़ा अपने पास रख लिया, अब गवरिया कपड़े को लेकर दरजी के पास पहुंची, दरजी ने पहले तो कहा कि वह राजा के नवजात छोटे बच्चे के जब्बे सिलने में वियस्त है, पर गवरिया ने भी एक टोपी अपने पास रखने का लालच दिया, गवरिया ने फिर से दरजी को भी लालच दिया, और वह लालच सुनकर वो भी मान गया, उसने मन से दो टोपीयां सिल दी, खुश होकर उसने एक टोपी पर पांच फुन्दे भी जड़ दिये, टोपी पहन कर गवरिया नाचने कूदने लगी, अब अपनी टोपी की शान को दिखाने चल दी, वह राजा की महल के कंगूरे पर जा बैठी, उस समय राजा अपने सेवकों से मालिश करवा रहा था, वह नंगे सिर था, गवरिया कंगूरे पर से ही चलाई, मेरे सिर पर टोपी, राजा के सिर पर टोपी नहीं, ये सुनकर राजा ने दोनों हाथों से सिर्क को ढख लिया उसकी आग्या पर एक सिपाही ने गुलेल से गवरिया की टोपी नीचे गिरा दी क्यूंकि जो गवरिया थी उसने राजा की बेजती की थी टोपी की खूबसूरती देकर राजा दंग रह गया अब वह इस टोपी को बनाने वाले की खोज में जुट गया दरजी, कोरी, धुनिया सभी को बुलाया गया धुनिया ने कारण बताते हुए कहा की गवरिया ने जिस जिस से काम करवाया आधा हिसा दिया आपके यहां से तो कुछ नहीं मिलता उन लोगों ने बोला कि राजा जी हम आपका हर समय काम करते हैं आपके लिए कप्रे सिलते हैं आप जो काम बोलते हो वो हम करते हैं लेकिन आपने हमें कभी भी उसका मुआपजा उसके बदले में कुछ भी नहीं दिया लेकिन गबरिया ने हमें हमसे जो भी काम करवाया उसका आदा हिसा हमने दिया गया इसलिए हमने बड़ी ही मेनत से उसकी टोपी तैयार की आपके यहां से कुछ भी नहीं मिलता तमाम बेगार करवाने सक्ती से लगान बसूलने के बाबजूद राजा का खजाना खाली ही रहता था राजा ने कहा गबरिया की टोपी को बापस कर दो गबरिया टोपी पहन कर चली गई उसने राजा को डरपोग बताया यह बाते सुनकर राजा को समझ आई कि वह अपनी प्रजा के साथ अच्छा बेवार नहीं कर रहा है और उसने गबरिया की टोपी बापस कर दी आशा करती हूँ बच्चों कि आपको यह पार्ट समझ आया होगा एक नए पार्ट के साथ हम फिर मिलेंगे धन्यवाद